हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब। मैं मनदीप शर्मा आपके अपने यूट्यूब चैनल उत्तम अकेडमी पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ भाई। देखो भाई, आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आए हैं, वो क्या है, compound interest यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज अब होता क्या है, जैसे मैंने किसी को पैसे उधार दिए हैं भाई, ठीक है, और मैंने दे दिए उसको छः महीने के लिए पैसे उधार, तो अगर छः महीने के बाद वो लौटा देता है तो तो ठीक है, अगर छः महीने के बाद भी नहीं लौटाता तो उस छः महीने के बाद मैं क्या करूँगा, जो ब्याज आया है छः महीने का, उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज लगाना है मैंने, जो कि मूलधन और ब्याज के ऊपर ब्याज लेना है, उसी को बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, यानी इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट, ठीक है भाई। ये चीज़ें हैं भाई। और साधारण ब्याज क्या होता है, चाहे वो अमाउंट छः महीने के लिए हो या बारह महीने के लिए हो, एक साल के लिए हो, जो रेट है ना वो नहीं बदलती। और चक्रवृद्धि ब्याज का क्या होता है, अभी जिस तरह एक साल के लिए जो ब्याज है ना, उसी रेशियो में क्या होगा, जो अगले साल के लिए ब्याज आएगा उसी रेशियो में ब्याज आएगा, ठीक है भाई। चलो मैं स्टार्ट करवाता हूँ आपको, बताते हैं। जैसे क्या होता है, compound interest, compound compound interest क्या बोलते हैं इसको, चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है भाई। चक्रवृद्धि ब्याज देखो भाई, जैसे मैं किसी को दस परसेंट वार्षिक रेट पे किसी को पैसे उधार देता हूँ, तो इसका मतलब क्या हुआ, दस परसेंट रेट का मतलब क्या है, अगर मैं इसकी फ्रैक्शन वैल्यू निकालूं यानी कि एक बटे दस, यानी कि अमाउंट अगर दस रुपये है तो उस पर एक रुपये का ब्याज, यानी अगर पहले साल कोई अमाउंट दस रुपये है तो एक साल के बाद वो कितनी हो जाएगी, ग्यारह रुपये। अब ये हो दो साल के लिए, तो अगले साल भी क्या होगा, उसी रेशियो में होगा, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, उसी रेशियो में बढ़ता है, ठीक है। जिस रेशियो में पहले साल का ब्याज है उसी रेशियो में अगले साल का आएगा, ठीक है। अगर दो साल का निकालना हो तो क्या हो जाएगा, दस और ग्यारह, अगर तीन साल का हो दस और ग्यारह, ठीक है। अगर मैंने निकालना हो दो साल का ब्याज तो दस और दस कितना हो जाएगा, सौ, और ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, ठीक है। यहाँ से क्या चीज़ें निकल के आई, ये तो हमारा क्या है, मूलधन, जिसको क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन, यानी कि जो एक्चुअल अमाउंट है ना हमारा, वो चीज़ है भाई, ठीक है। कितना धन हमें हमने उधार दिया था, ठीक है। और ये क्या है, जो चक्रवृद्धि ब्याज एंड होने के बाद जो निकल के आ रहा है ना, यानी कि मिश्र धन, ठीक है, इसको क्या लिखोगे आप, अमाउंट, अमाउंट यानी कि मिश्र धन। अब सौ रुपये हमारा मूलधन था, अब दो साल के लिए पैसा उधार दिया हमने तो कितना हो गया, एक सौ इक्कीस, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं चक्रवृद्धि ब्याज निकालूं, भाई जो दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज है ना वो कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस में से सौ माइनस करोगे आप, कितना आ जाएगा, इक्कीस रुपये आ जाएगा भाई, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, सी आई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज। तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा, सी आई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है भाई। आपने इसमें फार्मूला यूज नहीं करना भाई, ठीक है, सिंपल इसी मेथड से करवाएंगे आपको, ठीक है। चलो फिर क्वेश्चन पे आते हैं। देखो भाई धीरे धीरे आपको समझाता रहूंगा, चीजें क्लियर होती रहेंगी, ठीक है। अब क्वेश्चन से समझते हैं भाई। चलो एक दूसरी बात बताता हूँ भाई। देखो भाई, एक होता है सक्सेसिव इंक्रीज, सक्सेसिव इंक्रीज, और एक होता है सक्सेसिव डिक्रीज। इसको क्या बोलते हैं भाई, सक्सेसिव क्या होता है, क्रमागत, यानी क्रम से कोई चीज बढ़ रही है उसको क्या बोलेंगे, क्रमागत बढ़त, क्रमागत बढ़त, ठीक है। और इसको क्या बोलेंगे, क्रमागत घटाव लिख दो, या इसको क्या बोल सकते हो आप, छूट लिख सकते हो, ठीक है। अब जैसे मैंने जो आपको प्रॉफिट लॉस करवाया था उसमें क्या बताया था, अब यहाँ आपको अगर आपको रेट दे रखी है दो, ठीक है, जैसे आपको क्या बताया था मैंने, अगर दस परसेंट और बीस परसेंट अगर आपको डिस्काउंट दे रखा है और मैं पूछूं भाई इसका जो इक्विवेलेंट डिस्काउंट होगा ना वो कितना हो जाएगा, यानी कि इसके समानुपात जो डिस्काउंट हो जाएगा दस और बीस परसेंट को मिला के जो इनका कॉमन अगर डिस्काउंट आएगा वो कितना आएगा। तो उसके लिए फार्मूला मैंने क्या बताया था, X plus Y minus X Y by sorry.
बाई हंड्रेड, ठीक है। ये क्या है भाई, जो इनका सक्सेसिव डिक्रीज है ना उसके लिए आ जाएगा। और सक्सेसिव इंक्रीज के लिए क्या फार्मूला क्या है, X plus Y plus X Y by hundred. ये कब के लिए है भाई, जब रेट दे रखी हूँ आपको दो, ठीक है, रेट क्या दे रखी हूँ, दो दे रखी हूँ, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने अगर सक्सेसिव डिक्रीज निकालना हो तो उसके लिए क्या करोगे, एक तो दस परसेंट दिया है, दूसरा क्या दिया है बीस परसेंट। अब क्या है माइनस एक्स वाई, यानी बीस और गुणा दस करना है, वो कितना हो जाएगा भाई, बीस और गुणा दस करोगे कितना आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। अपॉन में क्या है हंड्रेड, अब दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, ठीक है। देखो भाई ये बीस और दस कितना हुआ, तीस हो जाएगा, और तीस में से अगर दो माइनस करोगे कितना आ जाएगा अट्ठाईस। यानी जो इक्विवेलेंट डिस्काउंट है ना, इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट डिस्काउंट वो कितना आ जाएगा भाई, अट्ठाईस परसेंट आ जाएगा। दस परसेंट डिस्काउंट दिया है और बीस परसेंट डिस्काउंट दिया है, अगर उसका समतुल्य डिस्काउंट पूछे, समतुल्य छूट, समतुल्य छूट पूछे आपसे, तो उसके लिए क्या करोगे, X plus Y minus X Y by hundred percent आ जाएगा, ठीक है। तो आपने सिंपल करना क्या है, एक्स की जगह क्या दिया रखा है दस परसेंट और वाई की जगह क्या दिया है बीस परसेंट। आपने सिंपल फार्मूले में पुट करना है और क्या आ जाएगा आपका अट्ठाईस परसेंट आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं पूछता दस परसेंट और बीस परसेंट रेट दिए हैं, ठीक है, साधारण ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज जो भी है, ठीक है, उसकी रेट दी है, तो सक्सेसिव अगर इंक्रीज पूछे, जो क्रमागत समतुल्य अगर बढ़त पूछे तो वो कैसे आएगा, दस परसेंट प्लस बीस परसेंट प्लस दो सौ बाई हंड्रेड, ठीक है। वो कितना आ जाता भाई, बीस और दस तीस हो जाता, और वहां से दो आता वो प्लस हो जाता, कितना आ जाता बत्तीस परसेंट आ जाता, ठीक है। अब देखो, अब देखो भाई, अगर हम इसको ऐसे ना करके अलग वे में करते, जैसे आपको दिया है दस परसेंट और बीस परसेंट, आपको दिया क्या है भाई, समतुल्य जो छूट है ना वो बतानी है। तो उसके लिए क्या करोगे, इस दस परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बटे दस, ठीक है। इस बीस परसेंट को क्या लिख सकता हूँ, एक बटे पाँच। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ दे रहा है छूट, ठीक है, बढ़त बाद में देखते हैं हम, छूट दे रहा है यानी दस वाली चीज़ कितने बेच रहा है भाई, नौ में, ठीक है। ये बीस परसेंट की छूट दे रहा है यानी पाँच वाली चीज़ कितने बेच रहा है, चार में, ठीक है भाई, क्लियर है। अब देखो यहाँ से देखो भाई, जो चीज़ कट रही है ना उसको काट लो भाई, दो दूनी चार, दो पंजे दस, यहाँ कितना आ जाएगा पाँच पाँच पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। और ये कितना आ जाएगा नौ तीन, नौ दूनी अट्ठारह। आपसे पूछा क्या है, जो इक्विवेलेंट डिस्काउंट है ना वो बताना है। अब देखो पच्चीस वाली चीज़ अठारह में बिक रही है, कितने का डिस्काउंट दे रहा है, सात रुपये का डिस्काउंट दे रहा है। अब सात रुपये का डिस्काउंट दिया है, किसके ऊपर दिया है? पच्चीस के ऊपर। तो सौ पे अगर बताना हो आपने तो ये क्या आ जाएगा? पच्चीस चौके सौ, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है? तो वही आ जाएगा वही आपका। तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट क्या आ जाएगा आपका? इक्विवेलेंट डिस्काउंट कितना आ जाएगा? अट्ठाईस परसेंट आ जाएगा। और यहाँ से हमने क्या निकाला था? अट्ठाईस परसेंट, ठीक है भाई? तो चीज़ें वही हैं, बस करने का तरीका अलग है। चलो फिर करवाते हैं, आगे आ जाओ। अब देखो भाई, देखो भाई, अगर दिया क्या होता आपको, दिया क्या होता, ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट, ठीक है, दस परसेंट, नौ से एक बटे ग्यारह परसेंट, ठीक है, ये रेट दे रखी है भाई आपको, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है जो समतुल्य बट्टा है ना वो बताओ भाई, जो समतुल्य बट्टा यानी कि छूट, इसको क्या बोल रहे थे? इक्विवेलेंट डिस्काउंट, इक्विवेलेंट डिस्काउंट भाई, ठीक है। ये पूछा है आपसे। तो देखो भाई सिंपल करना क्या आपने, ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट कितना होता है भाई, कितना होता है? एक बटा नौ। ये क्या होता है? एक बटा दस, और ये क्या होता है? नौ से एक बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह, ठीक है। अब देखो डिस्काउंट दे रहा है, यानी ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट का अगर डिस्काउंट दे रहा है तो इसकी अगर फ्रैक्शन वैल्यू पूछूँ आपसे तो कितनी हो जाएगी? एक बटा नौ। एक बटा नौ का मतलब क्या हुआ? नौ वाली चीज़ कितने बिक रही है भाई? आठ रुपये में। नौ वाली चीज़ कितने बिक रही है? आठ रुपये में। और दस परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है तो दस वाली चीज़ पे एक का डिस्काउंट कितने में बेच रहा है? नौ में। अब यहाँ नौ से एक बटे ग्यारह परसेंट को क्या लिख सकते हैं? एक बटे ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ कितने का डिस्काउंट दे रहा है? ग्यारह पे एक का डिस्काउंट। ग्यारह पे अगर एक का डिस्काउंट दे रहा है तो ग्यारह वाली चीज़ कितने बिक रही है? दस रुपये में। अब जो चीज़ कट रही है ना उसको काट लो भाई, नौ से नौ कट जाएगा, दस से दस कट जाएगा, ठीक है। बचेगा क्या? यहाँ ग्यारह और यहाँ क्या बचेगा? आठ, ठीक है भाई। यानी ग्यारह वाली चीज़ कितने में बिकी है? आठ में। डिस्काउंट कितने का हुआ भाई? तीन का। अगर मैं आपसे क्या पूछ रहा था, इक्विवेलेंट डिस्काउंट, यानी तीन रुपये का डिस्काउंट हो रहा है कितने पे? ग्यारह पे, सौ पे पूछा है भाई। तो एक बटे ग्यारह की वैल्यू मैंने आपको क्या बता रखी है? नौ सी एक बटे ग्यारह परसेंट। तो तीन बटे ग्यारह की अगर परसेंटेज वैल्यू पूछूँ तो कितना आ जाएगा? नौ तिया सत्ताईस, तीन बटे ग्यारह प्रतिशत। तो जो इक्विवेलेंट डिस्काउंट है ना किसका, ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट, दस परसेंट, नौ, नौ से एक बटे ग्यारह परसेंट का कितना आ जाएगा? सत्ताईस से एक बटे ग्यारह परसेंट, ठीक है भाई। अब देखो भाई दूसरी चीज देखते हैं। अगर आपको देखो सक्सेसिव इंक्रीज दे रखा हो, रेट दे रखे हैं आपको दस परसेंट और दस परसेंट भाई, ठीक है, ये दे रखी है। तो मैंने क्या बताया था, या तो फार्मूले से करोगे आप, क्या बताया, x plus y plus x y by hundred, ये क्या आ जाएगा प्रतिशत, ठीक है। तो x की जगह क्या लिखोगे, दस प्लस दस प्लस क्या आ जाएगा, दस गुणा दस कितना आ जाएगा सौ, अपॉन में क्या आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है वो परसेंट। ये दस और दस बीस भाई, सौ से सौ कट जाएगा, कितना बचेगा एक, तो बीस और एक इक्कीस परसेंट, यानी जो सक्सेसिव इंक्रीज यानी कि समतुल्य जो बढ़त है ना कितनी आ जाएगी इक्कीस परसेंट। और यही चीजें बस क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज है भाई, ठीक है। देखो भाई कैसे क्या बताया, रेट अगर दस परसेंट दे रखी है और दूसरी भी दस परसेंट दे रखी है तो देखो भाई यानी दस वाली चीज़ ग्यारह में और दस वाली चीज़ ग्यारह में, दो रेट दे रखी है, तो सिंपल सी बात है, टाइम दो साल है, तो ये दस और दस सौ और ये ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, यहाँ से अगर सी आई निकालोगे आप तो कितना आ जाएगा इक्कीस, और इक्कीस किसके ऊपर है, सौ के ऊपर, तो कितना आ जाएगा इक्कीस परसेंट, ठीक है। तो रेट कितनी आ जाएगी सी आई की दो साल की, कितनी आ जाएगी इक्कीस परसेंट। और वैसे इसके इक्विवेलेंट रेट पूछे तो इक्कीस परसेंट आ जाएगी, दस परसेंट और दस परसेंट। और यहाँ से अगर चक्रवृद्धि ब्याज पूछे तो इक्कीस रुपये चक्रवृद्धि ब्याज है किसके ऊपर है, सौ रुपये के ऊपर, ठीक है भाई। तो सिंपल आपने ऐसे करना है। तो चलो फिर क्वेश्चन पे आते हैं। क्या दिया है, किसी चीज को क्रमबद्ध बढ़त साढ़े बारह परसेंट साढ़े बारह परसेंट है तो इसके समतुल्य बढ़त ज्ञात करो। वही है भाई, जो सक्सेसिव इंक्रीज है ना वो दे रखा है आपको, सक्सेसिव इंक्रीज दिया है आपको भाई, कितना है साढ़े बारह परसेंट और साढ़े बारह परसेंट है। समतुल्य बढ़त यानी कि जो इक्विवेलेंट, जो इक्विवेलेंट इंक्रीज है वो पूछा है आपसे, जो इक्विवेलेंट इंक्रीज है वो पूछा है। अब देखो भाई रेट क्या दिया आपको साढ़े बारह प्रतिशत, इसको क्या लिख सकता हूं मैं एक बटे आठ, यानी साढ़े बारह की अगर मैं पर आपसे फ्रैक्शन वैल्यू पूछूं वो कितनी आ जाएगी एक बटे आठ। एक बटे आठ का मतलब क्या है, सक्सेसिव इंक्रीज बोला इसने, यानी कि बढ़त, यानी आठ से कोई चीज हो रही है नौ, आठ पे एक की बढ़त, आठ से नौ हो रही है, ठीक है। फिर दे रखा है साढ़े बारह परसेंट, वो भी आठ से कितनी हो रही है नौ। अब देखो भाई ये कितना हो जाएगा, ये आपस में कट तो नहीं रहा, ठीक है, तो आठों आठों कितना हो जाएगा चौसठ और नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। अब देखो भाई कोई वैल्यू चौसठ थी और कितनी हो रही है बाद में इक्यासी, तो कितना इंक्रीज हुआ है भाई, ग्यारह में से अगर चार माइनस करोगे आप कितना आ जाएगा सात, और छः में से सात में से अगर छः माइनस करोगे कितना आ जाएगा सत्रह।
अब देखो भाई, सत्रह इंक्रीज हुआ है किसके ऊपर? चौसठ के ऊपर, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूँ सौ के ऊपर बताओ भाई, ठीक है। तो सिंपल क्या करोगे, सत्रह अपॉन में चौसठ गुणा में सौ, ठीक है। तो जिससे जो चीज़ कट रही है ना उससे काट लो भाई, और बाकी गुणा भाग जो भी है। अब देखो चार सोलह चौसठ, चार पच्चीस सौ, तो करो भाई इसको, पच्चीस सत्ते कितना होता है एक सौ पिचहत्तर, बचा कितना सत्रह, और पच्चीस और एक की गुणा करोगे पच्चीस, पच्चीस प्लस सत्रह करोगे कितना आ जाएगा बयालीस, ये आ जाएगा अपॉन में सोलह। अब देखो भाई सोलह दूनी कितना होता है बत्तीस, बचा कितना दस, बत्तीस दस सोलह छिकम छियानवे, बचेगा कितना चार पाँच नौ, छब्बीस से नौ बटे सोलह प्रतिशत। तो देखो भाई जो इक्विवेलेंट इंक्रीज है ना, यानी समतुल्य बढ़त है, वो कितनी आ जाएगी छब्बीस से नौ बटे सोलह प्रतिशत है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा छब्बीस से नौ बटे सोलह परसेंट। अगर सक्सेसिव इंक्रीज पूछे तो सिंपल आपने क्या करना है, जैसे आठ पे एक बढ़ रहा है तो आठ पे एक, फिर कितना दिया है साढ़े बारह परसेंट, यानी आठ पे एक नौ रहा है, आठ से नौ, आठ से नौ, सेम रेशियो में यहाँ बढ़ रहा है, सेम रेशियो में यहाँ बढ़ रहा है। सिंपल आपने करना क्या है, आठ और आठ की गुणा करोगे चौसठ, नौ और नौ की गुणा करोगे इक्यासी, कितना इंक्रीज हुआ है। अब चौसठ से कोई चीज़ इक्यासी हुई है, कितने का इंक्रीज हुआ है सत्रह का, ठीक है। तो अब सत्रह का इंक्रीज है किसके ऊपर, चौसठ के ऊपर, तो सौ पे बताना है तो गुणा सौ करना है सिंपल, ठीक है भाई, ऐसे करना है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो भाई आपको दे रखा है, समय दे रखा है दो वर्ष, और रेट कितनी दी है साढ़े बारह प्रतिशत, ठीक है, और चक्रवृद्धि ब्याज दिया है। अब देखो भैया हम कुछ दे नहीं रखा तो इसका मतलब क्या है साढ़े बारह परसेंट वार्षिक, यानी ईयर की रेट दे रखी है आपको, चक्रवृद्धि ब्याज दिया है छह पॉइंट आठ जीरो रुपये, ठीक है। आपने निकालना है मूलधन, तो देखो रेट क्या दे रखी है आपको साढ़े बारह परसेंट, तो आपने करना कैसे है सिंपल, अगर इस रेट की मैं फ्रैक्शन वैल्यू निकालूं वो कितनी आ जाएगी एक बटे आठ, ठीक है भाई। अब देखो भाई एक बटे आठ, तो मैंने क्या बताया आपको, कोई चीज़ आठ से नौ हो रही है, यानी अगर जो मूलधन है ना हमारा, जो एक्चुअल वैल्यू है कितनी है आठ है, उस पर एक रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। रेट का मतलब क्या है, अब देखो साढ़े बारह का मतलब क्या है, सौ पे ब्याज कितना है साढ़े बारह, ठीक है, सौ पे साढ़े बारह प्रतिशत का मतलब कितना है, सौ पे ब्याज कितना है साढ़े बारह, ठीक है। अब देखो साढ़े बारह की अगर मैं फ्रैक्शन वैल्यू निकाल लूँ तो ये आठ क्या हो जाएगा हमारा मूलधन, और ये क्या हो जाएगा ब्याज। यानी कोई चीज़ अगर आठ रुपये है उस पर एक रुपये का ब्याज मिल रहा है, अगर एक रुपये का ब्याज मिल रहा है तो कितना हो जाएगा वो आठ से नौ हो जाएगा भाई, ठीक है। तो अगले साल भी वो आठ से नौ हो जाएगी, क्योंकि टाइम कितना दिया है आपको, टाइम कितना दिया है दो साल, ठीक है भाई। टाइम कितना दिया है? दो साल, आठ से नौ हो जाएगी। अब देखो भाई, अगर दो साल का मूलधन निकालोगे, यहाँ से वैल्यू कितनी आएगी? आठों आठों चौसठ, क्योंकि मैंने बताया चक्रवृद्धि ब्याज है ना, हमेशा सेम रेशियो में बढ़ेगा, ठीक है। अभी पहले साल आठ से नौ रहा है तो दूसरे साल भी आठ से नौ होगा, तो यहाँ से मिश्रधन कितना आ जाएगा? नौ नहीं में इक्यासी, ठीक है भाई। अब चौसठ से कोई चीज़ कितनी हो रही है? इक्यासी। ये आपका क्या है? मूलधन है, यानी क्या वो है? प्रिंसिपल, ठीक है भाई। और ये क्या है आपका? अमाउंट, यानी क्या है? मिश्रधन, ठीक है भाई। और यहाँ से अब ये क्या निकल के आएगा? सी आई। अगर मिश्रधन में से मैं अगर मूलधन माइनस कर दूं क्या आ जाएगा? चक्रवृद्धि ब्याज, सी आई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। अब देखो भाई, इक्यासी में से अगर चौसठ माइनस करोगे कितना आएगा? ग्यारह में से चार माइनस आएगा सात, सात में से छह जाएगा एक, कितना आ जाएगा? सत्रह। इस सत्रह यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है? चक्रवृद्धि ब्याज इसने दे रखा है, कितना दे रखा है? छः पॉइंट आठ जीरो रुपये, ठीक है भाई। इस सत्रह यूनिट की वैल्यू इसने क्या दी है? छः पॉइंट आठ जीरो रुपीज, ठीक है भाई। तो एक यूनिट की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी? ये छः पॉइंट आठ जीरो को सत्रह से डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा? सत्रह चौके अड़सठ, ठीक है भाई, यानी पॉइंट फोर जीरो आ जाएगा, ठीक है भाई। आपसे पूछा क्या है? मूलधन बताना है आपने, तो मूलधन अपना कितना है? चौसठ। तो चौसठ यूनिट, चौसठ यूनिट की वैल्यू निकालोगे गुणा पॉइंट चार करोगे, वो कितना आ जाएगा भाई? जीरो, चार चौके सोलह, बचा कितना? एक, चार छः चौबीस एक पच्चीस, ठीक है, कितना आ जाएगा? पच्चीस रुपये और छः जीरो पैसे भाई, ठीक है, पच्चीस रुपये छः जीरो पैसे, ये आ जाएगा भाई। ऐसे करना है आपने। चक्रवृद्धि ब्याज आपको दे रखा था, यहाँ से चक्रवृद्धि ब्याज देखा हमने सत्रह यूनिट आया है, तो सत्रह यूनिट की वैल्यू कितनी है? छः पॉइंट आठ जीरो रुपये, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सत्रह चौके अड़सठ। अब दो पॉइंट, दो नंबर पे पॉइंट लगा रखा है तो आपने दो काउंट करके पॉइंट लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ से आपसे पूछा है मूलधन, तो मूलधन हमारे पास कितना है? चौसठ यूनिट, ठीक है। मिश्रधन कितना है? इक्यासी यूनिट। अब आपसे ये कुछ भी पूछ ले, चाहे चौसठ यूनिट की वैल्यू पूछ ले, इक्यासी यूनिट यानी मिश्रधन पूछ ले, आपका सब कुछ आ जाएगा। जब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? पॉइंट फोर जीरो रुपीज, ठीक है भाई। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दर दे रखी है आपको सोलह सी दो बटा तीन परसेंट, टाइम दिया है दो वर्ष, कुल धनराशि यानी कि मिश्र धन दे रखा है आपको चौदह सत्तर रुपये, ठीक है। मूलधन निकालना है और चक्रवृद्धि ब्याज बताना है भाई। चलो आ जाओ भाई करते हैं। रेट कितनी है? सोलह सी दो बटा तीन परसेंट। तो सोलह सी दो बटा तीन परसेंट को आप क्या लिख सकते हो? एक बटा छः, यानी सोलह सी दो बटा तीन परसेंट की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है कितनी होती है? एक बटा छः, ठीक है भाई। अब देखो एक बटा छः है, यानी कि अगर मूलधन छः रुपये है तो इसमें ब्याज कितना मिल रहा है? एक रुपये का। यानी धनराशि अगर छः रुपये है तो ब्याज कितना मिल रहा है? एक बटा छः का मतलब क्या हुआ? धनराशि अगर छः रुपये है तो ब्याज कितना मिल रहा है? एक रुपये, ठीक है। यानी कि जो पहले साल है ना, कोई चीज़ छः से सात हो रही है तो दूसरे साल भी क्या होगी? छः से सात, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज होता है जो हमेशा सेम रेशियो में बढ़ता है भाई, ठीक है। तो देखो भाई, यहाँ ये कितना हो जाएगा? छः छः छत्तीस, और ये कितना हो जाएगा? सातु सातु उनचास, ठीक है भाई। ये आपका क्या है भाई? ये क्या है? प्रिंसिपल, और ये क्या है? अमाउंट, यानी कि मिश्र धन, ठीक है। अब इसकी वैल्यू दे रखी है आपको, कितनी दे रखी है? जो कुल धनराशि है ना, कितनी है? चौदह सत्तर। इस उनचास यूनिट की वैल्यू आपको दी है चौदह सौ सत्तर। एक यूनिट की वैल्यू निकाल लो भाई यहाँ से, कितनी आ जाएगी? सत्तू सत्तू कितनी आ जाएगी भाई? एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीस। यानी कितना गुना है भाई? तीस गुना है इसका। ये करोगे आप नौ तिया सत्ताईस, बच्चा कितना? दो, तीन चौके बारह, दो चौदह, चौदह सत्तर। तो आपने निकालना क्या है? एक तो मूलधन बताना है, तो मूलधन बताओगे तो सिंपल आपने क्या करना है, छत्तीस का तीस गुना निकाल दो भाई। अगर छत्तीस का तीस गुना निकालोगे तो जीरो तो एज it is आ जाएगी, तीन छः के अठारह, बचा कितना? एक, तीन तीन नौ और एक दस, यानी एक हज़ार अस्सी रुपये है ना, वो क्या है आपका मूलधन। अब आपने निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज। तो चक्रवृद्धि ब्याज क्या है? मिश्र धन में से अगर मूलधन को माइनस करोगे क्या आ जाएगा आपका चक्रवृद्धि ब्याज। तो सी आई कितना आ जाएगा? नौ में से छः जाएगा तीन, चार में से तीन जाएगा एक, यानी आपने तेरह यूनिट की वैल्यू और बतानी है भाई। तो तेरह यूनिट की वैल्यू बताओगे, तेरह गुणा तीस करोगे, तेरह तिया उनतालीस तीन सौ नब्बे रुपये आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ है भाई। तो कैसे करना है आपने? सिंपल कुल धनराशि यानी कि अमाउंट दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है आपको, ठीक है, सॉरी मिश्र धन दे रखा है आपको, क्या दे रखा है? चौदह सत्तर। इस उनचास यूनिट की वैल्यू चौदह सत्तर है, तो छत्तीस यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एक हज़ार अस्सी, और तेरह यूनिट जो कि चक्रवृद्धि ब्याज आपका वो कितना आ जाएगा? तीन सौ नब्बे रुपये, ठीक है भाई। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपने कुल धनराशि धनराशि बतानी है भाई, मूलधन भी बताना है, रेट दे रखी है आपको ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट, और टाइम दिया है दो वर्ष, और क्या दिया है? दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, सेकंड वर्ष का, ठीक है, यानी कि दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है आपको, कितना दे रखा है? सत्तर रुपये। देखो भाई, अगर इस टाइप का क्वेश्चन हो ना तो आपने करना कैसे है, रेट कितनी दी है आपको? ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट। अगर सिंपल आपसे पूछा हो भाई, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा हो, मूलधन पूछा हो, या मिश्रधन पूछा हो, या इनमें से कोई एक चीज दे रखी हो, ठीक है, तो आपने जो मैंने मैं अभी पिछला मेथड बताया वैसे करना है भाई, ठीक है। और अगर ऐसा कुछ दे रखा हो भाई, सी आई और एस आई का डिफरेंस दे दे, या दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दे दिया, तो आपने कैसे करना है?
अब देखो ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बटा नौ, यानी कि इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी आएगी, एक बटा नौ, यानी नौ पे एक रुपये ब्याज, ठीक है भाई। अब टाइम आपको कितना दिया है, दो वर्ष दिया है भाई टाइम। तो सिंपल देखो भाई, जब टाइम आपको दे रखा हो दो वर्ष, तो आपने करना क्या है, जब मूलधन आपने मानना हो तो क्या करोगे, ये एक बटा नौ है ना, तो आपने जो बेस में है उसका स्क्वायर कर देना। अभी अगर यहाँ टाइम दे रखा हो तीन वर्ष तो क्या करते, बेस का क्यूब कर देते। अगर चार वर्ष दे रखा हो तो बेस का कर देते फोर टाइम पावर, ठीक है भाई। देखो भाई अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, इक्यासी, ये आपका क्या आ जाएगा, मूलधन आ जाएगा भाई, ठीक है। अब देखो इक्यासी हमारे पास मूलधन है, अगर मुझे पहले साल का ब्याज निकालना हो तो इक्यासी का एक बटा नौ करूंगा, पहले साल का ब्याज कितना आ जाएगा, नौ रुपये। अब दूसरे साल का ब्याज निकालना है, इक्यासी का एक बटा नौ करूंगा, कितना आ जाएगा, नौ रुपये। अब मैंने अब आपको क्या बताया है, चक्रवृद्धि ब्याज होता क्या है, जो ब्याज के ऊपर ब्याज लगना है ना उसी को चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जो पहले साल ब्याज आया है ना उस पर ब्याज लगना है, और उस पर ब्याज कैसे लगाओगे आप, नौ का एक बटा नौ, तो नौ का एक बटा नौ निकालोगे कितना आ जाएगा, एक रुपये, ठीक है भाई। अब देखो भाई आपके पास पहले साल का ब्याज कितना है, नौ रुपये, और दूसरे साल का नौ और एक दस रुपये, ठीक है। ये चीज़ है भाई, पहले साल का ब्याज देखोगे नौ, यहाँ तो कुछ है ही नहीं, तो कितना आ जाएगा, नौ रुपये। ये कितना है, नौ और एक दस रुपये, यानी दूसरे साल का ब्याज कितना है, दस रुपये। लेकिन यहाँ दूसरे साल का ब्याज दिया कितना है आपको, सत्तर, ठीक है। यानी इस दस यूनिट की वैल्यू आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, सत्तर। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू मैं आपसे पूछूं कितनी आ जाएगी, सात आ जाएगी भाई। सत्तर अपॉन में दस करोगे कितना आ जाएगा, सात, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ से अगर मैं आपसे पूछूं, क्या पूछूं, चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना है, ये नौ और नौ, ये तो साधारण ब्याज है, और ब्याज के ऊपर ब्याज लगना है तो चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा, ठीक है। तो नौ और नौ अठारह और एक उन्नीस, तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना है, उन्नीस यूनिट, ठीक है। अगर मैं पूछूं आपसे मिश्र धन या अमाउंट, अमाउंट या मिश्र धन, चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक, अमाउंट या मिश्र धन। अब देखो भाई अगर 19 यूनिट चक्रवृद्धि ब्याज आया है, 21 हमारे पास क्या है, मूलधन, तो 21 में अगर 19 प्लस करोगे आप कितना आ जाएगा, नौ और एक दस, आठ एक नौ और एक दस, ठीक है, सौ यूनिट आ जाएगा। अब देखो भाई आपसे पूछा क्या है, कुल धनराशि पूछी है और मूलधन पूछा है। तो मूलधन अगर पूछा है आपसे तो सिंपल आप करोगे क्या, मूलधन हमारे पास है कितना, इक्यासी यूनिट है, तो एक यूनिट की वैल्यू सात है, इक्यासी सात कितना हो जाएगा, ये सात सातों आठों छप्पन, यानी पाँच सौ सड़सठ रुपये है ना, ये आ जाएगा मूलधन, ठीक है। और क्या पूछा है, मिश्र धन पूछा है, तो सिंपल आपने करना क्या है, सौ गुणा में सात करोगे कितना आ जाएगा, सात सौ रुपये, ठीक है। अगर चक्रवृद्धि ब्याज पूछे तो उन्नीस गुणा सात कर देना, वो कितना आ जाएगा।
नौ सत्ते तिरसठ छः सात और छः तेरह, कितना आ जाएगा भाई, कितना आ जाएगा, एक सौ तैंतीस रुपये। तो ये चीज़ें हैं भाई, आपने ऐसे करना है भाई, ठीक है। अब आपसे कुछ भी पूछ रहे हैं, आपको दे क्या रखा था, जो दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज है ना वो दिया हुआ था आपको, कितना दे रखा था, सत्तर रुपये। और वैसे हमारे पास आया कितना है, नौ और एक दस यूनिट, तो दस यूनिट की वैल्यू हमारे पास है सत्तर रुपये, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सात। अब इक्यासी यूनिट क्या है, मूलधन है, तो इक्यासी यूनिट का कितना आ जाएगा, इक्यासी गुणा में सात करोगे छप्पन सौ पाँच सौ सड़सठ रुपये आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ से मिश्रधन निकालोगे, मिश्रधन कितना है, सौ यूनिट, तो सौ गुणा में सात करोगे सात सौ रुपये आ जाएंगे। और चक्रवृद्धि ब्याज निकालोगे वो कितना आ जाएगा, एक सौ तैंतीस रुपये, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। क्या दिया है, मूलधन आपने ज्ञात करना है, रेट दिया आपको पंद्रह परसेंट, ठीक है, टाइम दिया है दो साल, और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस दे रखा है आपकी बार आपको क्या दिया है, सी आई और एस आई का डिफरेंस दे रखा है, कितना दिया है, दो पॉइंट सात जीरो रुपये हो गए, ठीक है, ये दिया है आपको, चक्रवृद्धि ब्याज भी निकालना है आपने, ठीक है भाई। अब देखो मैंने क्या बताया आपको भाई, अगर इस टाइप का क्वेश्चन हो ना, रेट कितनी दे रखी है पंद्रह परसेंट, तो सबसे पहले तो आपने क्या करना है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू निकालो। अगर पंद्रह बटे में सौ करोगे कितना आ जाएगा, पाँच या पंद्रह, पाँच बीस सौ, पाँच या पंद्रह, पाँच बीस सौ, पाँच बीस सौ, यानी बीस पे तीन रुपये ब्याज मिल रहा है भाई। अब देखो भाई टाइम दे रखा है आपको दो साल, तो सिंपल आपने करना क्या है, इस बीस का जो बेस में है उसका मैं स्क्वायर करूंगा भाई, तो बीस का अगर स्क्वायर करूंगा तो बीस और बीस कितना आ जाएगा, चार सौ, चार सौ, यानी कि जो मूलधन है हमारे पास वो कितना है, चार सौ रुपये मान के चल रहे हैं भाई, ठीक है। अब देखो भाई टाइम कितना है, दो साल, तो दो साल का ब्याज निकाल लो भाई। अब देखो पहले साल का अगर मैं ब्याज निकालूंगा तो आप क्या करोगे, चार सौ का तीन बटा बीस, तीन बटा बीस निकालोगे, तो चार सौ गुणा में तीन बटा बीस करोगे, ये बीस से चार सौ कट जाएगा, बीस पे बीस दिया साठ, तो कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। दूसरे साल भी क्या करना है आपने भाई, तीन बटा बीस निकालोगे चार सौ का, ठीक है, <clears throat> तो दूसरे साल कितना आ जाएगा, साठ। अब देखो भाई ये दूसरे साल इसका तो ब्याज मिल गया हमें, अब दूसरे साल जो ये ब्याज आया है ना पहले साल, उस पर ब्याज लेना है, तो साठ का तीन बटा बीस निकालोगे आप, तो ये बीस दिया साठ, तीन दिया नौ, तो कितना आ जाएगा, नौ रुपये आ जाएगा, ठीक है भाई। अब आपको दिया क्या है, C I S I, C I minus S I. अब देखो भाई ये साठ और ये साठ, ये तो हमारे पास क्या है, साधारण ब्याज है, ठीक है, तो इस पे आया है साधारण ब्याज है, और ये क्या है, साठ और साठ और नौ, ये क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज।
तो अगर साठ और साठ नौ, एक सौ बीस और नौ, एक सौ उनतीस, उसमें से एक सौ बीस माइनस कर दूँ तो क्या आ जाएगा? क्या आ जाएगा? नौ आ जाएगा। यानी ये क्या है हमारे पास? सी आई और एस आई का डिफरेंस है। यहाँ से देखो, अगर आपने एस आई निकालना हो तो सिंपल वो कैसे निकालोगे? साठ और साठ कितना आ जाएगा? एक सौ बीस दो साल का, ठीक है। अगर सी आई निकालना हो तो वो कितना आ जाएगा? साठ प्लस साठ प्लस नौ। नौ क्या है? जो ब्याज पे ब्याज लगा है, कितना आ जाएगा? एक सौ उनतीस। अगर मैं यहाँ से सी आई और एस आई का डिफरेंस पूछूँ आपसे, वो कितना आ जाएगा? एक सौ उनतीस में से एक सौ बीस माइनस करोगे, नौ यूनिट आ जाएगा भाई। या फिर सिंपल यहाँ से भी देख सकते हो कितना है, नौ यूनिट है। इस नौ यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको? नौ यूनिट की वैल्यू दे रखी है दो पॉइंट सात जीरो रुपये। तो एक यूनिट की कितनी आ जाएगी? कितना गुणा है इसका? नौ तिया सत्ताईस, यानी पॉइंट थ्री ज़ीरो रुपीज़ है भाई, ठीक है। अब आपने बताना क्या है? मूलधन बताना है भाई। तो मूलधन है क्या हमारे पास? चार सौ चार सौ का अगर पॉइंट थ्री ज़ीरो निकालोगे तो कितना आ जाएगा? एक सौ बीस रुपये। कितना आ जाएगा? एक सौ बीस रुपये। ये आपका आंसर आ जाएगा भाई, ठीक है। कितना आ जाएगा? एक सौ बीस रुपये। ये चार तीन बारह करोगे, ये दो जीरो से दो जीरो तो कट ही जाएंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा? एक सौ बीस रुपये। I hope सबको अच्छे समझ में आया होगा भाई। कुछ नहीं है भाई, सिंपल क्वेश्चन है। क्या दिया है? चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस दे रखा है। तो चक्रवृद्धि साधारण ब्याज तो क्या है? साठ और साठ एक सौ बीस। सी आई क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज क्या है? साठ और साठ एक सौ बीस प्लस नौ, ये क्या है? ब्याज भी ब्याज। तो एक सौ उनतीस हो जाएगा। एक सौ उनतीस में से अगर एक सौ बीस माइनस करोगे आप, कितना आ जाएगा? नौ यूनिट। तो इस नौ यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दी है? दो पॉइंट सात जीरो रुपीज़, ठीक है भाई। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मूलधन ज्ञात करना है आपने, टाइम दे रखा है दो वर्ष। चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का जो डिफरेंस है वो दे रखा है चालीस रुपये। और क्या दिया है? पहले साल जो रेट है ना वो है चौदह से दो बटा तीन परसेंट, दूसरे वर्ष के लिए क्या है? ये ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत है वो, ठीक है। ये टाइप करने में शायद गलती करी है। दूसरे वर्ष के लिए जो रेट है कितनी है? ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत। पूछा गया आपसे, मूलधन पूछा है भाई। चलो वही देखते हैं। रेट क्या दे, दे रखी है? जो पहले साल के लिए रेट है ना वो कितनी दी है? चौदह से दो बटे सात प्रतिशत। और जो दूसरे साल के लिए रेट है वो कितनी है? ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत। अगर मैं चौदह से दो बटे सात प्रतिशत की आपसे फ्रैक्शन वैल्यू पूछूं, यानी भिन्न में अगर इसको डिफाइन करना हो तो कैसे करोगे? सात चौदह अट्ठानवे दो, सौ बटे सात गुणा में एक बटा सौ, कितना आ जाएगा? एक बटे सात। ठीक है, अगर ग्यारह से एक बटा नौ की पूछूं तो कितना आ जाएगा? एक बटा नौ। वैसे ही करोगे तो ग्यारह नौ निन्यानवे प्लस एक सौ, सौ बटे नौ गुणा में एक बटा सौ, सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना? एक बटा नौ। ठीक है, यानी कोई चीज़ पहले साल क्या हो रही है? सात से आठ हो रही है, दूसरे साल कितनी हो रही है? नौ से दस हो रही है। ठीक है, लेकिन देखो भाई, हमारे पास दिया क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस दे रखा है हमारे पास। तो देखो हम करेंगे कैसे, वैसे ट्री मेथड से करेंगे भाई। अब बेस है इसका सात, इसका है नौ, तो टाइम कितना दिया है दो साल। तो सिंपल करेंगे क्या, नौ और सात की मल्टीप्लाई करेंगे, नौ सत्ते तिरसठ, यानी कि जो मूलधन है ना हमारे पास वो कितना है, तिरसठ रुपये हो गए। अगर मैं आपसे पूछूं भाई पहले साल का ब्याज और दूसरे साल का, पहले साल रेट कितनी है चौदह सी दो बटा सात परसेंट, यानी कि एक बटे सात, एक बटे सात निकालोगे किसका, तिरसठ का, तो कितना आ जाएगा भाई सात नहीं में तिरसठ, नौ रुपये ब्याज आ जाएगा, ठीक है। अगर दूसरे साल रेट कितनी है भाई ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट, यानी कि एक बटा नौ। अब तिरसठ का एक बटा नौ निकालना हो तो वो कैसे निकालोगे, सात आ जाएगा। अब दूसरे साल क्या है, इस ब्याज पे ब्याज लगना है क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज है भाई, इस ब्याज पे ब्याज लगेगा तो इसका नौ बटे एक बटा नौ हो जाएगा, नौ का एक बटा नौ कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है भाई, सिंपल है। अब देखो भाई जो चक्रवृद्धि ब्याज है और साधारण ब्याज है उसका डिफरेंस कितना दिया है, चालीस रुपये है। अब मैं आपसे पूछूं अगर या एस आई कितना है, नौ और सात सोलह, नौ और सात सोलह तो एस आई है भाई, और सी आई कितना है, नौ सात सोलह और एक सत्रह, ठीक है। अगर सी आई और एस आई का डिफरेंस पूछूं वो कितना है, एक। इस एक यूनिट की वैल्यू आपको दे रखी है चालीस रुपये, इस एक यूनिट की वैल्यू कितनी दी है, चालीस रुपये है भाई, ठीक है। और आपसे पूछा क्या है, मूलधन बताना है आपने, तो तिरसठ यूनिट की वैल्यू पूछी आपसे, इस तिरसठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तिरसठ गुणा चालीस कितना आ जाएगा, जीरो तीन चौके बारह, बचा कितना एक, छः चौके चौबीस और एक पच्चीस, यानी दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आपका आंसर आ जाएगा भाई। दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा भाई, ठीक है। ऐसे करना है भाई आपने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। मूलधन दे रखा है आपको अठारह हजार रुपये और रेट दे रखी है सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, टाइम दिया है आपको एक साल तिहत्तर दिन, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है आपसे, ठीक है। अब की बार टाइम कितना दिया है, एक साल तिहत्तर दिन। अब देखो भाई रेट कितनी दी है आपको, सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, इसको क्या लिख सकते हो आप, एक बटा छः, एक बटा छः लिख सकते हैं भाई, सबको पता है, ठीक है। तो देखो भाई अब एक साल से कुछ दिन दे रखे हैं भाई, कुछ दिन ज़्यादा हैं, तो मैं क्या करूँगा दो साल का निकाल लेता हूँ भाई। तो दो साल का निकालोगे तो अगर मेरे को मूलधन निकालना हो तो क्या करोगे आप, मैंने क्या बताया आपको, सिंपल अगर टाइम अगर दो साल हो तो छः का स्क्वायर कर दोगे, अगर टाइम तीन साल हो तो बेस में है उसका क्यूब कर दोगे, ठीक है। तो देखो मूलधन छः का स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा, छत्तीस, ये क्या है हमारे पास? मूलधन, ठीक है। अब आ जाओ भाई, ये पहले साल के लिए और ये दूसरे साल के लिए। अब छत्तीस का एक बटे छः निकालेंगे, पर रेट कितनी है? एक बटा छः, ठीक है। छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? छः। अब यहाँ भी छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? कितना आ जाएगा? छः आ जाएगा। अब आपने निकालना है, अब इस ब्याज पे ब्याज लगना है भाई। इस छः का अगर एक बटा छः मैं निकालूं आपसे पूछूं कितना हो जाएगा? छः का एक बटा छः कितना आ जाएगा? एक आ जाएगा, ठीक है भाई। अब देखो भाई, अगर मैं पहले साल का ब्याज पूछूं आपसे कितना है? छः रुपये। अगर दूसरे साल का पूछूं कितना है? सात रुपये भाई। लेकिन इसने क्या बोला है, जो टाइम दे रखा है ना वो एक साल और तिहत्तर दिन दे रखे हैं। और ये जो अमाउंट है ना दूसरे साल का, ये कितने दिन का है भाई? ये जो सात यूनिट है तीन सौ पैंसठ दिन का है, यानी कि एक साल का है, ठीक है। अगर तिहत्तर दिन का निकालना तो सिंपल आप करोगे क्या, सात बटे तीन सौ पैंसठ, क्योंकि तीन सौ पैंसठ सात कितना है, तीन सौ पैंसठ दिन का ब्याज है, तो तिहत्तर दिन का निकालने के लिए क्या करोगे, गुणा तिहत्तर। अब देखो भाई ये कट जाएगा भाई, तिहत्तर पंजे कितना होता है, तीन सौ पैंसठ। तो ये जो दूसरे साल का तिहत्तर दिन का ब्याज है ना कितना आ जाएगा, सात बटे पाँच, यानी कि क्या करोगे, पाँच एकम पाँच बचा कितना दो, पाँच चौके बीस, एक पॉइंट चार रुपये आ जाएगा, ठीक है भाई। तिहत्तर दिन का ब्याज कितना आया, एक पॉइंट चार रुपये, ठीक है। आपसे पूछा क्या है भाई, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, तो एक साल और तिहत्तर दिन का चक्रवृद्धि ब्याज कितना आ जाएगा भाई, पहले साल का तो छः रुपये है और तिहत्तर दिन का मैंने निकाला है अभी, कितना आ रहा है, एक पॉइंट चार, कितना आ जाएगा भाई, सात पॉइंट चार यूनिट आ जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई आपको दे क्या रखा है, मूलधन दे रखा है अट्ठारह हज़ार रुपये, यानी कि इस छत्तीस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दी है, अट्ठारह हज़ार रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यानी अट्ठारह हज़ार इस छत्तीस का कितना गुणा है, कितना गुणा है भाई, पाँच सौ गुणा है भाई। छत्तीस पंजे करोगे आप, छः पंजे तीस, बचा कितना तीन, पाँच दिए पंद्रह, तीन अठारह, एक सौ अस्सी आता है भाई, ठीक है। दो जीरो एज it is लगा दो, तो छत्तीस गुणा पाँच सौ करोगे कितना आ जाएगा, अठारह हज़ार आ जाएगा। तो देखो आपसे पूछा क्या है, एक साल तिहत्तर दिन का चक्रवृद्धि ब्याज बताना है, तो सात पॉइंट चार यूनिट का अगर आप पाँच सौ गुणा करोगे तो वो कितना आ जाएगा भाई, जीरो एक पॉइंट है उससे जीरो कट जाएगी भाई, तो पाँच चौके बीस बचा कितना दो, सात पंजे पैंतीस और दो सैंतीस, कितना आ जाएगा भाई, सैंतीस सौ रुपये आ जाएगा। तो चक्रवृद्धि ब्याज आपका कितना निकल गया है, सैंतीस सौ रुपये भाई, बीस दो सैंतीस, ठीक है, कितना है भाई, सैंतीस सौ रुपये आ जाएगा, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई।
मूलधन पूछा है आपसे, रेट दे रखी है पंद्रह परसेंट, ठीक है। और दूसरा क्या दिया है, टाइम दिया है एक वर्ष छः महीने, चक्रवृद्धि ब्याज दिया है नौ पॉइंट चार पाँच रुपये, ठीक है। आ जाओ वही करते हैं। रेट कितनी दी है, पंद्रह प्रतिशत, इसको क्या लिख सकते हो, पाँच या पंद्रह, पाँच बीस सौ, यानी तीन बटे बीस, ठीक है। टाइम कितना दिया है, एक वर्ष छः महीने, तो मैं क्या करता हूँ दो साल मान के चलता हूँ, ठीक है। फिर दूसरे साल का जो ब्याज आएगा उसको छः महीने में डिवाइड कर लेंगे भाई। तो देखो तीन बटे बीस है, तो बीस का अगर स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा, चार सौ आ जाएगा। तो चार सौ में क्या मान के चल रहा हूँ, हमारे पास है मूलधन, ठीक है, क्या है, प्रिंसिपल है, यानी कि मूलधन है भाई। अगर चार सौ का आप तीन बटा बीस निकालोगे, ये पहले साल का ब्याज, ये दूसरे साल का ब्याज, तो क्या करोगे आप, गुणा में तीन बटा बीस, ठीक है। तो तीन बटा बीस करोगे तो बीस और बीस चार सौ और बीस दिया साठ, तो कितना आ जाएगा साठ। यहाँ से अगर तीन बटा बीस निकालोगे तो कितना आ जाएगा साठ भाई, ठीक है। अब दूसरे साल क्या होना है, इस ब्याज पे ब्याज लगना है, यानी जो पहले साल का ब्याज आया है ना उस पर ब्याज लगना है। तो साठ का तीन बटा बीस निकालोगे, बीस या साठ, तीन तिया नौ, तो कितना है भाई, नौ रुपये आ जाएगा। दूसरे साल जो पहले साल ब्याज पे ब्याज लगना है कितना आ जाएगा, नौ रुपये। अब देखो भाई, ये जो उनहत्तर रुपये है ना, ये क्या है, एक साल का ब्याज है। हमें क्या चाहिए, छः महीने का चाहिए। अगर मैं इसका हाफ कर दूं तो सिंपल छः महीने का आ जाएगा। ये अगर बारह महीने का है तो छः महीने का निकालना है, तो या तो आप कर लो उनहत्तर बटे बारह करोगे गुणा में छः करोगे, ठीक है, वो भी एक ही बात है। या फिर सीधा आप क्या करोगे, एक बटा दो निकाल दें इसका, तो कितना आ जाएगा, दो तिया छः और दो चौके आठ, दो पंजे दस, कितना है चौंतीस पॉइंट पाँच, ठीक है भाई। अब देखो भाई, सी आई निकालोगे यहाँ से तो साठ तो पहले साल का है, एक वर्ष और छः महीने का सी आई कितना हो जाएगा भाई, साठ तो पहले साल का है और दूसरे साल यानी कि छः महीने का कितना है, चौंतीस पॉइंट पाँच, कितना आ जाएगा भाई, पॉइंट पाँच चार और छः तीन नौ, चौरानवे पॉइंट पाँच आ जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है भाई, चौरानवे पॉइंट पाँच यूनिट किसके बराबर दे रखी है, नौ पॉइंट चार पाँच रुपये के बराबर दे रखी है भाई, ठीक है। अब देखो भाई, अगर मैं आपसे पूछूं एक यूनिट की वैल्यू तो आप कैसे निकालोगे, नौ पॉइंट चार पाँच बटे में क्या हुआ, नौ चौरानवे पॉइंट पाँच, ठीक है। तो देखो भाई, अगर देखो आपने ऊपर का पॉइंट हटाना हो तो सिंपल आप करोगे क्या, क्या करोगे भाई, गुणा में एक बटा सौ कर दोगे, ठीक है। दो पॉइंट भी जीरो थे, अगर ये वाला पॉइंट हटाना है तो करोगे क्या, गुणा में दस कर दोगे, बटा में दस आएगा तो गुणा में दस हो जाएगा, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, ठीक है। तो आएगा क्या, जीरो पॉइंट एक आ जाएगा भाई, ठीक है। आपसे पूछा क्या है भाई, मूलधन पूछा है, तो अगर चार सौ का जीरो पॉइंट एक निकालना हो तो सिंपल आपने करना क्या है, चार सौ गुणा में एक बटा दस करोगे वो कितना आ जाएगा, चालीस रुपये आ जाएगा, ठीक है। तो जो मूलधन है वो कितना आया, चालीस रुपये आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या आएगा, चालीस रुपये आएगा भाई, ठीक है। इस प्रकार करना है भाई आपने। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो भाई मूलधन निकालना है, टाइम दे रखा है तीन वर्ष, रेट दे रखी है आपको दस परसेंट और चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है छह सौ बीस। तो रेट दे रखी है दस परसेंट, इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटा दस। तो मैंने क्या बताया था, जब चक्रवृद्धि ब्याज और मूलधन और सिर्फ मिश्र धन का जिक्र हो ना, तो हम क्या करेंगे, रेशो मेथड से करेंगे भाई। यानी पहले साल क्या हो रहा है, दस से कोई चीज़ ग्यारह हो रही है भाई, दूसरे साल कितनी होगी, दस से ग्यारह, तीसरे साल कितनी होगी, दस से ग्यारह, यानी तीन साल है तो या तो मैं सिंपल इसका क्यूब कर दूं और इसका भी क्यूब कर दूं, ये कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, तेरह सौ इकतीस, ग्यारह क्यूब कितना आएगा, तेरह सौ इकतीस, ठीक है। अब ये तो क्या है हमारे पास, प्रिंसिपल है, और ये क्या है, अमाउंट है, ये क्या है, प्रिंसिपल, ठीक है, और ये क्या है, अमाउंट, ठीक है। अब देखो भाई, अगर आपने सी आई निकालना हो तो तेरह सौ इकतीस में से एक हज़ार माइनस करोगे, कितना आ जाएगा, तीन सौ इकतीस। तो सी आई आपका क्या आ जाएगा, तीन सौ इकतीस। इस तीन सौ इकतीस की वैल्यू इसने दे रखी है, कितनी दे रखी है, छियासठ सौ बीस रुपये दे रखी है भाई। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू मैं आपसे पूछूं तो कितनी आ जाएगी, तीन सौ इकतीस गुणा दो जीरो, यानी इसका बीस गुणा है। आपसे पूछा क्या है भाई, मूलधन पूछा है, यानी इस एक हज़ार यूनिट की वैल्यू पूछी है, तो गुणा में बीस करोगे कितना आ जाएगा, बीस हज़ार आ जाएगा। तो मूलधन क्या आएगा, बीस हज़ार, ठीक है भाई। अगर मिश्र धन पूछा हो तो तेरह सौ इकतीस गुणा बीस कर दोगे, जो भी आएगा वो मिश्र धन हो जाएगा। आपने ऐसे करना है भाई, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। ये डिफरेंस है भाई, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज, यानी सी आई माइनस एस आई कितना दे रखा है, सत्रह जीरो एक रुपये भाई, ठीक है। देखो भाई रेट कितनी दी है, पीछे वाला क्वेश्चन है वैसा ही क्वेश्चन है भाई। सिंपल हुआ क्या है, टाइम पहले दो साल था, अभी हो गया तीन साल, ठीक है भाई। देखो भाई अगर तीन बटे बीस है, अगर टाइम दे रखा है तीन साल, तो मैंने आपको क्या बताया, सिंपल जो बेस में है ना उसका आपने क्यूब कर देना है। तो अगर बीस का क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा भाई, आठ हज़ार आ जाएगा, ठीक है। तो मूलधन क्या मान के चल रहे हैं भाई, हमारा है आठ हज़ार। अब देखो भाई टाइम कितना है हमारे पास? तीन साल। तो तीन साल का ब्याज निकाल लो भाई। अगर मैं आठ हज़ार का पहले साल का ब्याज निकालूं तो क्या करोगे सिंपल आप? आठ हज़ार का गुना तीन बटा बीस करोगे, कितना आ जाएगा? आठ हज़ार आप उन्हें बीस करोगे, कितना आ जाएगा? चार सौ आ जाएगा। और चार सौ गुणा में तीन करोगे, कितना आ जाएगा? बारह सौ। तो पहले साल का अगर तीन बटा बीस निकालूं, आठ हज़ार का तीन बटा बीस निकालूं, कितना है? बारह सौ। दूसरे साल का भी अगर तीन बटा बीस करोगे तो कितना आ जाएगा? बारह सौ आ जाएगा। अगर तीसरे साल का निकालना हो तो मूलधन पे ब्याज लगना है तो तीन बटा बीस कितना आ जाएगा? बारह सौ। यहाँ तक क्लियर है भाई? पहले साल ब्याज कितना होगा? पंद्रह परसेंट, आठ हज़ार का पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा? बारह सौ। दूसरे साल कितना हो जाएगा? बारह सौ। तीसरे साल कितना हो जाएगा? बारह सौ। अब देखो भाई, दूसरे साल पे आते हैं और पहले साल का जो ब्याज है ना, उस पर ब्याज नहीं मिलना है भाई। तो इसका बारह सौ का तीन बटा बीस निकालोगे आप तो कितना हो जाएगा? ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, दो छः बारह, यानी साठ आ जाएगा। छः तीन अट्ठारह। तो दो दूसरे साल है, जो पहले साल के ब्याज के ऊपर ब्याज लगना है, वो कितना है? एक सौ अस्सी रुपये। अब आ जाओ तीसरे साल पे, दूसरा साल तो क्लियर हो गया हमारा। अब तीसरे साल देखो भाई, जो तीसरा साल है, जो पहले साल ब्याज मिला है ना, उसके ऊपर भी ब्याज मिलना है। तो यानी कि इस बारह सौ के ऊपर अगर ब्याज मिलेगा तो इसका अगर तीन बटा बीस निकालोगे, कितना आ जाएगा? एक सौ अस्सी आ जाएगा। अब जो नेक्स्ट ईयर है, यानी कि सेकंड ईयर है, उस पर ब्याज लगना है, ब्याज पे ब्याज यानी बारह सौ का तीन बटा बीस करोगे, कितना आ जाएगा? एक सौ अस्सी। अब जो दूसरे साल एक सौ अस्सी ब्याज आया है ना, उस पर ब्याज लगना है तो एक सौ अस्सी का तीन बटा बीस करोगे, एक सौ अस्सी का तीन बटा बीस करोगे, कितना आ जाएगा? नौ तिया सत्ताईस सत्ताईस रुपये आ जाएगा वो। इसका भी तीन बटा बीस करोगे, इसका भी तीन बटा बीस करोगे, और इसका भी तीन बटा बीस करोगे, ठीक है और इसका भी क्या करोगे? तीन बटा बीस। ये चीज़ें हैं भाई, ऐसे करनी है आपने। अब देखो भाई, दिया क्या है आपको? सी आई और एस आई का डिफरेंस दे रखा है, कितना है? सत्रह सौ एक। ये मैंने आपको क्या बताया है? बारह सौ बारह सौ और बारह सौ। ये हमारा सिंपल इंटरेस्ट, ये सेम रहेगा, बदलता नहीं है भाई, ठीक है। और अगर इन सबको मैं ऐड कर दूं तो क्या हो जाएगा? सी आई। तो अगर आप अगर सिंपल वे में देखोगे तो सी आई और एस आई का डिफरेंस क्या हुआ? अगर ये सी आई है, ये बारह सौ, बारह सौ और बारह सौ, ये सी आई है, और इनको ऐड कर दें तो S S I sorry C I हो जाता है, ये क्या है? एस आई। तो अगर डिफरेंस पता करना हो, डिफरेंस अगर पता करना हो।
तो ये क्या आ जाएगा भाई, ये क्या है हमारा डिफरेंस है। सी आई और एस आई का डिफरेंस कितना है, देखो सी आई और एस आई का डिफरेंस कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी प्लस एक सौ अस्सी प्लस एक सौ अस्सी, अठारह तिया चौवन, यानी कि पाँच सौ चालीस। सी आई और एस आई का डिफरेंस कितना आ जाएगा, पाँच सौ चालीस प्लस में क्या है, ये सत्ताईस है भाई, तो सत्ताईस और ऐड कर दो भाई, कितना आ जाएगा, सात चार दो छः और पाँच, पाँच सौ सड़सठ यूनिट आ जाएगा। इस पाँच सौ सड़सठ यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है भाई, सत्रह सौ एक दे रखी है, सत्रह सौ एक दे रखी है भाई, इक्कीस। हाँ तो देखो भाई इसका कितना गुणा है भाई, गुणा तीन करोगे, ये सात तिया इक्कीस बचा कितना दो, छः तिया अठारह और दो बीस बचा कितना दो, पाँच तिया पंद्रह दो सत्रह, यानी पाँच सौ सड़सठ का तीन गुणा कितना है, सत्रह सौ एक। आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है मूलधन, यानी कि मूलधन पूछा है, प्रिंसिपल पूछा है आपसे। तो मूलधन कितना है हमारा, आठ हज़ार यूनिट है भाई, तो आठ हज़ार का तीन गुणा करोगे कितना आ जाएगा, चौबीस हज़ार आ जाएगा भाई, ठीक है। तो मूलधन हमारा क्या आया, चौबीस हज़ार। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, चौबीस हज़ार। ये चीज़ है भाई, ऐसे करना है अपने सिंपल वे में। करें भाई नेक्स्ट, चलो भाई आ जाओ। क्या दे रखा है भाई, रेट दे रखी है साढ़े बारह प्रतिशत, ठीक है, और टाइम कितना दिया है, तीन साल। तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, साढ़े बारह यानी कि एक बटे आठ, ठीक है भाई। अब देखो दे क्या रखा है आपको, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस दे रखा है। तो आप करोगे कैसे, सेम उसी ट्री मेथड से करना है भाई। अगर मैं आठ का क्यूब करूं तो आठ का क्यूब कितना होता है भाई, पाँच सौ बारह। तो ये हमारे पास क्या है, इसको मान के चल रहे हैं मूलधन। तो ये पहला साल, ये दूसरा साल और ये तीसरा साल निकाल लो भाई। अगर पहले साल अगर एक बटे आठ करूंगा मैं तो कितना आ जाएगा, एक बटे आठ करोगे तो चौंसठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई, चौंसठ आ जाएगा। अगर पाँच सौ बारह का एक बटे आठ निकालोगे चौंसठ आ जाएगा। अब पाँच सौ बारह का एक बटे आठ दूसरे साल निकालना है तो यहाँ भी चौंसठ आ जाएगा और यहाँ भी क्या आ जाएगा, चौंसठ। इसका भी एक बटे आठ करोगे, यहाँ भी एक बटे आठ करोगे और यहाँ भी एक बटे आठ करोगे, ठीक है भाई। अब देखो भाई, अब देखो भाई दूसरे साल पे आ जाओ। दूसरे साल पे क्या होना है, ब्याज पे ब्याज लगना है भाई। अब इस चौंसठ का एक बटे आठ निकालोगे, इस चौंसठ का एक बटे आठ निकालोगे, वो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक है। अब आ जाओ तीसरे साल पे। कि पहले साल पे जो ब्याज मिला है ना, इस पे ब्याज लगना है, यानी इस चौसठ का एक बटा आठ निकालोगे कितना आ जाएगा? आठ। इस चौसठ का एक बटा आठ निकालोगे आठ आ जाएगा, इस आठ का एक बटा आठ निकालोगे कितना आ जाएगा? एक आ जाएगा भाई, ठीक है। कितना आ जाएगा? एक आ जाएगा। इसका एक बटा आठ निकालना है, इसका एक बटा आठ निकालना है, और ये जो आठ है इसका एक बटा आठ निकालना है, ठीक है। तो कितना आ जाएगा? एक। तो देखो भाई क्या दिया है, सी आई और एस आई का जो डिफरेंस है ना वो दे रखा है बारह पॉइंट बारह पॉइंट पाँच जीरो, ठीक है भाई। यानी सी आई और एस आई का डिफरेंस है क्या भाई? ये जो है ना, ये ये क्या है, सी आई और एस आई का डिफरेंस है भाई। इससे भी शॉर्ट वे बताएंगे भाई आपको करने का, कैसे निकालोगे। ये आठ या चौबीस और एक पच्चीस, यानी अगर सी आई और एस आई का डिफरेंस निकालना हो तो कितना आ जाएगा? पच्चीस यूनिट। इस पच्चीस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है भाई? बारह पॉइंट पाँच। इस पच्चीस यूनिट की वैल्यू कितनी दी है? बारह पॉइंट पाँच जीरो रुपये हुए। कितने गुणा है भाई? पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी पॉइंट फाइव जीरो गुणा हो जाएगा भाई। अब देखो आपसे पूछा क्या है भाई, मूलधन पूछा है भाई। तो मूलधन कितना आ जाएगा? पाँच सौ बारह और पॉइंट फाइव जीरो गुणा है, यानी कि इसका एक बटा दो निकालना है आपने, वो कितना आ जाएगा भाई? यही आ रहा है क्या? दस दो छः बारह, दो सौ छप्पन रुपये आ जाएगा भाई। तो आपका जो मूलधन है वो कितना आया? दो सौ छप्पन रुपये, ठीक है भाई। ये चीज़ है भाई। अब देखो एक सिंपल वे बताता हूँ आपको। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया हो तो सिंपल आपने करना क्या है, अगर आपको दे रखा है रेट कितनी दे रखी है, साढ़े बारह परसेंट टाइम दे रखा है एक बटा तीन, ठीक है, और सी आई और एस आई का डिफरेंस दे रखा हो तो आप करोगे क्या, रेट कितनी दे रखी है साढ़े बारह प्रतिशत, यानी कि एक बटे आठ। तो जब भी आपने मूलधन मानना हो ना, टाइम दे रखा हो तीन साल, ठीक है, ये तीन साल के लिए एप्लीकेबल है भाई, ठीक है। जब भी मूलधन मानना हो यानी कि प्रिंसिपल मानना हो तो वो तो क्या करोगे, एक्स की क्यूब, ठीक है, और सी आई और एस आई का डिफरेंस है ना वो हमेशा क्या होगा, थ्री एक्स प्लस में वन। अब देखो यहाँ प्रिंसिपल कितना आया था, एक्स की क्यूब, एक्स क्या है भाई, इसको क्या मान के चल रहे हैं, इसको क्या मान के चल रहे हैं, एक बटा एक्स, ठीक है, आठ क्या है, एक्स है भाई, ठीक है। चलो आ जाओ भाई, तो एक्स की क्यूब कितना हो जाएगा, आठ की क्यूब ये कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह। तो यहाँ से आगे निकालोगे आठ या चौबीस एक पच्चीस यूनिट, ठीक है। इस पच्चीस यूनिट की वैल्यू कितनी आई थी भाई, अभी कितनी देर रखी थी, एक सौ पच्चीस बारह पॉइंट पचास रुपये, ये दे रखी थी भाई, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी? पॉइंट फाइव ज़ीरो। सिंपल आपने पाँच सौ बारह की यूनिट की वैल्यू बतानी है तो गुणा पॉइंट फाइव ज़ीरो करोगे, कितना आ जाएगा? दो सौ छप्पन। तो यहाँ हो जाता है वो इतनी देर में। तो पाँच सौ बारह का ऑफ़ कर देते सीधा, क्या आ जाता? दो सौ छप्पन, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। आ रहा है भाई समझ में अच्छे से? क्या दिया है भाई? रेट दे रखी है सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत। सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत। टाइम दिया है तीन साल, ठीक है। और सी आई का और एस आई का डिफरेंस है ना, वो आपको कितना दे रखा है? पाँच पॉइंट सात ज़ीरो रुपये भाई, ठीक है, ये दे रखा है। तो देखो भाई, इस रेट को मैं क्या लिख सकता हूँ? एक बटा छः लिख सकता हूँ। अगर यहाँ से मैंने प्रिंसिपल निकालना हो तो उसके लिए क्या करना है आपने? एक्स की क्यूब, यानी छः की क्यूब करोगे, कितना आ जाएगा? कितना आ जाएगा? दो सौ सोलह, ठीक है। और सी आई और एस आई का डिफरेंस निकालना हो तो उसके लिए क्या बताया है? थ्री एक्स प्लस वन, यानी तीन छः के अट्ठारह प्लस एक, कितना आ जाएगा? उन्नीस। इस उन्नीस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दी है भाई? पाँच पॉइंट सात ज़ीरो रुपये भाई, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? दो पे पॉइंट लगा दो भाई, ठीक है, कितनी आ जाएगी? पॉइंट थ्री ज़ीरो रुपये भाई, ठीक है। आपसे पूछा क्या है? दो सौ सोलह यूनिट की वैल्यू बतानी है, यानी प्रिंसिपल बताना है, मूलधन बताना है। तो दो सौ सोलह गुणा में पॉइंट थ्री ज़ीरो करोगे, कितना आ जाएगा? ज़ीरो, ये तीन छिका अट्ठारह, बचा कितना? एक, तीन एकम तीन और एक चार, ठीक है, और तीन दूनी छः, दो पे पॉइंट लगा दो भाई, चौंसठ पॉइंट एट ज़ीरो रुपये आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच सौ, ठीक है भाई। <clears throat> इस प्रकार करना है भाई आपने। करें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, आ जाओ भाई। क्या दिया है भाई? मूलधन दे रखा है, मूलधन पूछा है, समय दे रखा है आपको तीन साल, ठीक है। और रेट कितनी दी है? सोलह सी दो बटा तीन प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज। अच्छा अच्छा ठीक है जी भाई, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज का डिफरेंस दिया है चार सौ बीस रुपये। देखो भाई रेट कितनी हो जाएगी भाई? सोलह से दो बटा तीन परसेंट है तो यानी एक बटा छः। अब देखो भाई यहाँ पे वो मेथड नहीं लगेगा क्योंकि अलग अलग दे रखा है, यहाँ पे तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया है और दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया है, उनका डिफरेंस दे रखा है भाई। तो देखो भाई रेट कितनी है? एक बटा छः। अगर मैं प्रिंसिपल मानूं तो उसके लिए आप क्या करोगे? टाइम कितना दिया है? तीन साल, तो छः का गुणा तीन करोगे, सॉरी क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा? दो सौ सोलह आ जाएगा, ठीक है भाई। तो जो मूलधन है ना हमारे पास वो कितना है? दो सौ सोलह, ठीक है। छः का क्यूब करोगे कितना आ जाएगा? दो सौ सोलह। अब निकाल लो भाई तीन साल का ब्याज, अगर पहले साल का अगर 216 का एक बटा छः करूँगा कितना आ जाएगा? छत्तीस। दूसरे साल भी छत्तीस आ जाएगा, तीसरे साल भी एक बटा छः छत्तीस आ जाएगा। अब इस पे ब्याज लगना है भाई, छत्तीस का एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा? छः। अब देखो इस छत्तीस पे तीसरे साल ब्याज लगना है छः, इस छत्तीस पे ब्याज लगना है छः, और इस छः पे लगना है एक बटा छः, कितना आ जाएगा? एक। देखो भाई क्या किया है, दो सौ सोलह का क्या करोगे, एक बटा छः निकालोगे तो दो सौ सोलह गुना एक बटा छः कितना आ जाएगा? छत्तीस। अब दो सौ सोलह गुना एक बटा छः यहाँ भी करना है, कितना आ जाएगा? छत्तीस। इसका एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा? छत्तीस। ठीक है भाई। अब देखो यानी पहले साल ब्याज आया छत्तीस, दूसरे साल इस दो सौ सोलह का छत्तीस और इस दो सौ सोलह का छत्तीस। अब दूसरे साल क्या होना है, इस ब्याज भी ब्याज लगना है, यानी छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? छः। ठीक है। अब आ जाओ तीसरे साल पे। तीसरे साल पे जो पहले साल जो ब्याज आया है ना उस पर ब्याज लगना है, जो दूसरे साल ब्याज आया है उस पर ब्याज लगना है। तो छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे, छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? छः। इस छत्तीस का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? छः। और इस छः का एक बटा छः निकालोगे कितना आ जाएगा? एक। ठीक है भाई। अब दूसरी बात क्या बोली है, क्या दिया है भाई, जो तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज है। अब तीसरे साल का अगर चक्रवृद्धि ब्याज पूछूँ आपसे, माइनस दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज है उसका डिफरेंस दिया है भाई, यानी इसका और इसका डिफरेंस दिया आपको। तो देखो भाई छत्तीस तो दोनों में कॉमन है, यहाँ से छः कॉमन है, तो डिफरेंस कितना आ जाएगा? सात यूनिट, सात यूनिट आ जाएगा। देखो यहाँ छत्तीस इसमें भी है, छत्तीस इसमें भी है, तो माइनस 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 हो जाएगा, कट जाएगा। तो ये छः है, ये भी कॉमन है, तो डिफरेंस बचेगा क्या? अगर इन दोनों का डिफरेंस पूछूं, ये छत्तीस और छः बयालीस, छत्तीस और छः बयालीस, ये तो जीरो हो गया। ठीक है। अब बचा कितना? छः एक सात, तो सी आई माइनस सी आई, ये तीसरे साल का है भाई और ये सेकंड का भाई। ठीक है। कितना आया भाई डिफरेंस? सात यूनिट आ गया भाई। ठीक है। ठीक है। अभी सात यूनिट की वैल्यू इसने दे कितने रखी है? चार सौ बीस रुपये दे रखी है भाई। कितने गुणा है भाई? सात छिके बयालीस, यानी कि साठ गुणा है। आपसे पूछा क्या है? मूलधन पूछा है। तो दो सौ साठ का, दो सौ सोलह का अगर साठ गुणा निकालोगे तो कितना आ जाएगा? जीरो छः छः छत्तीस, बचा कितना? तीन, छः छः एकम छः, छः तीन नौ, ठीक है, और छः दूनी बारह, यानी बारह हज़ार नौ सौ साठ रुपये आ जाएगा। तो आंसर क्या निकल गया है आपका? बारह हज़ार नौ सौ साठ रुपये। ये चीज़ है भाई। ठीक है भाई, इस प्रकार करना है भाई आपने क्वेश्चन। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं भाई।
अब की बार टाइम दे रखा है आपको तीन साल और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का रेशियो डिफरेंस दिया है पाँच पॉइंट चार ज़ीरो रुपये, ठीक है भाई। और रेट दे रखी है भाई अलग अलग रेट दी है आपको, यानी जो पहले साल के लिए रेट है वो क्या है ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत, दूसरे साल के लिए रेट क्या लगेगी चौदह से दो बटा सात परसेंट, और तीसरे वर्ष के लिए जो रेट है ना वो क्या दी है दस प्रतिशत भाई, ठीक है। यानी हर साल अलग अलग रेट दी वो काउंट करनी है भाई, अलग अलग ब्याज लगना है। तो पहले साल कितनी रेट है भाई ग्यारह से बटा नौ परसेंट यानी कि एक बटा नौ, दूसरे साल कितनी है चौदह से दो बटा सात परसेंट यानी कि एक बटा सात परसेंट लिख सकते हैं भाई, एक बटा सात लिख सकते हैं, और इसको क्या लिखेंगे एक बटा दस। तो देखो भाई अगर सिंपल हमें दिया रखा होता उसने चक्रवृद्धि ब्याज या मूलधन दिया होता या क्या दिया होता मिश्रधन, तो हम क्या करते हैं कोई चीज़ नौ से दस हो रही है पहले साल, दूसरे साल क्या होती सात से आठ होती, तीसरे साल क्या होती दस से ग्यारह, और फिर मल्टीप्लाई कर लेते जिससे कोई कट रहा होता वो कट जाता, आंसर आ जाता हमारा। लेकिन अब दे रखा है डिफरेंस चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का, तो उसके लिए क्या करोगे आप, सिंपल आपने करना क्या है, जो रेट दे रखी है उसका बेस देखो भाई, ये नौ है, ये सात है और ये दस है, इनके आपस में गुणा कर लो भाई, नौ सात तिरसठ गुणा दस कितना आ जाएगा छः सौ तीस। यानी जो प्रिंसिपल है ना वो क्या मान के चल रहे हैं भाई छः सौ तीस रुपये भाई। अब देखो भाई तीन साल का निकाल लो भाई ब्याज, अगर मैं पहले साल क्या रेट लगनी है भाई एक बटा नौ, यानी छः सौ तीस का एक बटा नौ निकालूं तो कितना आ जाएगा, छः सौ तीस का अगर एक बटा नौ निकालोगे आप कितना आ जाएगा नौ सत्ते तिरसठ, सत्तर रुपये आ जाएगा भाई, ठीक है। अगर देखो दूसरे साल क्या करना है, रेट क्या है चौदह से दो बटे सात परसेंट, यानी छः सौ तीस का एक बटे सात निकालूं वो कितना आ जाएगा सात निम्मे तिरसठ, कितना आ जाएगा सात निम्मे तिरसठ। अब तीसरे साल क्या होना है भाई, रेट क्या लगनी है दस परसेंट, यानी छः सौ तीस का एक बटा दस निकालूंगा वो कितना आ जाएगा छः सौ तीस का एक बटा दस निकालोगे कितना आ जाएगा तिरसठ, ठीक है भाई, क्लियर है ये चीज़ें। अब देखो भाई क्या करना है आपने, इस सत्तर का दूसरे साल भी ब्याज मिलना है, लेकिन रेट क्या है दूसरे साल चौदह से दो बटे सात परसेंट, यानी कि क्या है एक बटे सात, यानी इस सत्तर का मैं अगर एक बटे सात निकालूं, सत्तर का एक बटे सात निकालोगे, सत्तर का एक बटे सात निकालोगे वो कितना आ जाएगा भाई दस आ जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई अब तीसरे साल पे आ जाओ, दूसरे साल का तो क्लियर हो गया ब्याज, तीसरे साल पे आ जाओ, इस ब्याज जो मिला है ना पहले साल और दूसरे साल, उस ब्याज पे ब्याज मिलना है भाई, ठीक है। यानी इस सत्तर पे ब्याज क्या मिले, किस रेट से मिलेगा, रेट क्या है तीसरे साल की दस परसेंट यानी एक बटा दस, ठीक है। इस पर ब्याज मिलना है भाई, सत्तर का एक बटा दस करोगे आप, सत्तर का एक बटा दस करोगे सत्तर का एक बटा दस करोगे, कितना आ जाएगा भाई? कितना आ जाएगा? सात रुपये आ जाएगा, ठीक है। अब इस नब्बे का एक बटा दस करोगे आप, इस नब्बे का एक बटा दस करोगे, नब्बे का एक बटा दस करोगे, वो कितना आ जाएगा भाई? नब्बे गुणा एक बटा दस कितना आ जाएगा? नौ। अब इस दस का एक बटा दस करना है, क्या करना है? इस दस का एक बटा दस करना है, वो कितना आ जाएगा? एक, ठीक है। कितना आ जाएगा? एक, ठीक है भाई। इस दस का एक बटा दस करोगे, कितना आ जाएगा? एक बटा दस। तो क्लियर है भाई, अब चीज़ें देखो भाई। अब आ जाओ भाई, दिया क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस है ना, वो दे रखा है आपको। कितना दे रखा है? चक्रवृद्धि ब्याज और जो साधारण ब्याज का डिफरेंस है, वो कितना आ जाएगा आपके पास? ये तो साधारण ब्याज है और ये अगर ऐड हो जाता तो चक्रवृद्धि ब्याज आता। अगर इसको मैं हटा दूं तो सीधा डिफरेंस यही बच जाएगा। तो सी आई और एस आई का डिफरेंस अगर मैं आपसे पूछूं तो कितना आ जाएगा? दस, नौ और सात सोलह और एक सत्रह, दस सत्ताईस, कितना आ जाएगा भाई? सत्ताईस यूनिट आ जाएगा। इस सत्ताईस यूनिट की वैल्यू उसने कितनी दी है? पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट चार जीरो रुपये भाई। कितना है भाई ये? कितने गुणा है? पॉइंट टू जीरो गुणा, पॉइंट टू जीरो गुणा है भाई, ठीक है, पॉइंट टू जीरो रुपये, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या है? क्या पूछा है आपसे? चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है भाई। तो चक्रवृद्धि ब्याज अगर आपने निकालना हो तो देखो भाई, ये कितना है भाई? सत्तर और नब्बे करोगे कितना आ जाएगा? नौ और सात सोलह, यानी कि एक सौ साठ, एक सौ साठ में अगर ये ऐड करोगे कितना आ जाएगा? दो सौ बीस, दो सौ तेईस, और वो कितना है? ये कितना है हमारे पास? सत्ताईस। सी आई कितना आ जाएगा भाई? सात और तीन दस, बचा कितना? एक, दो और दो चार एक पाँच, और ये दो, यानी ढाई सौ यूनिट है भाई। अगर इस ढाई सौ यूनिट की अगर वैल्यू निकालूँ मैं तो क्या हो जाएगा? गुणा में क्या करोगे आप? पॉइंट टू जीरो, ठीक है भाई। अगर पॉइंट टू टू जीरो गुणा में करोगे तो कितना आ जाएगा? ये बीस पंजे सौ, पच्चीस, पचास रुपये आ जाएगा भाई, ठीक है। तो क्या है आपका आंसर? सी आई क्या निकल के आ जाएगा? पचास रुपये आ जाएगा, ठीक है भाई। क्या आ जाएगा भाई? पचास रुपये आ जाएगा। ऐसे करना है अभी आपने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
देखो भाई क्या दे रखा है, मूलधन दे रखा है आपको दस हज़ार आठ सौ रुपये, ठीक है। और रेट क्या दी है, सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत टाइम दिया है आपको दो साल तिहत्तर दिन, और चक्रवृद्धि ब्याज पता करना है आपने, ठीक है। अब देखो दो साल तिहत्तर दिन, अभी पिछले क्वेश्चन में क्या था जो मैंने स्टार्टिंग में करवाया था, एक साल तिहत्तर दिन दे रखा था, तब हमने क्या किया था भाई दो साल मान के चले थे। अभी दो वर्ष तिहत्तर दिन दिए हैं तो हम क्या करेंगे, तीन साल का मान के चलेंगे और वहाँ से निकाल लेंगे लास्ट में तिहत्तर दिन का। तो रेट आपको क्या दी है, सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटा छः। अब देखो भाई अगर टाइम मैंने मान लिया भाई तीन साल है तो तीन साल है तो छः का अगर आप क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ सोलह। ये क्या है हमारे पास मूलधन। अगर पहले साल का ब्याज, दूसरे साल का ब्याज और तीसरे साल का ब्याज निकालना हो तो निकाल सकते हो, सबको सिखाया अभी, ठीक है। दो सौ सोलह का एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा, छत्तीस। दूसरे साल दो सौ सोलह का एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा, छत्तीस। तीसरे साल एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा, छत्तीस। अब देखो दूसरे साल इस ब्याज में ब्याज लगना है, छत्तीस का अगर एक बटा छः करोगे कितना आ जाएगा, छः। तीसरे साल इन ब्याज के ऊपर भी ब्याज लगना है, यानी इस छत्तीस पे ब्याज लगेगा, एक बटा छः मिलेगा तो कितना आ जाएगा, छः। इस छत्तीस का एक बटा छः कितना आ जाएगा, छः। इस छः का एक बटा छः कितना आ जाएगा, एक। अब देखो भाई <coughs> सबसे पहले क्या किया है, रेट क्या है आपके पास, सोलह से दो बटा तीन परसेंट, यानी कि उसकी अगर फ्रैक्शन वैल्यू पूछूं वो कितनी होती है, एक बटा छः। एक बटा छः का सिंपल मैंने क्या किया है, मूलधन निकालने के लिए क्या किया है, इस छः का क्यूब किया है दो सौ सोलह, ठीक है। अब दूसरे साल का ब्याज अगर निकालना है तो दो सौ सोलह का एक बटा छः निकालोगे वो कितना आ जाएगा, छत्तीस। अब दूसरे साल का ब्याज दो सौ सोलह का एक बटा छः और यहाँ भी दो सौ सोलह का एक बटा छः कितना आ गया, छत्तीस। अब देखो दूसरे साल, देखो पहले साल का ब्याज आ गया, दूसरे साल का आ गया, तीसरे साल। अब दूसरे साल क्या हो गया, ब्याज पे ब्याज लगना है, यानी इस छत्तीस पे ब्याज मिलना है, छत्तीस का एक बटा छः कितना आ गया, छः। अब आ जाओ तीसरे साल में, तीसरे साल पे क्या होगा, जो पहले साल ब्याज मिला है और दूसरे साल ब्याज मिला है उस ब्याज पे ब्याज मिलना है, यानी इस छत्तीस पे ब्याज मिलना है, एक बटा छः निकालोगे इसका वो कितना आ जाएगा, छः। इस छत्तीस पे ब्याज मिलना है, एक बटा छः निकालो कितना आएगा, छः। इस छः का एक बटा छः निकालोगे कितना आएगा, एक। क्लियर है चीजें। देखो फिर अब देखो भाई जो लास्ट में दो वर्ष का दे रखा है, तिहत्तर दिन का ब्याज निकालना है। तो देखो अगर मैं तीसरे साल का ब्याज पूछूं भाई, जो तीसरे साल का टोटल ब्याज है वो कितना है, छत्तीस और छः बयालीस, बयालीस और छः अड़तालीस और एक उनचास, यानी जो उनचास यूनिट है ना वो कितने दिन का है भाई, तीन सौ पैंसठ दिन, यानी तीसरे साल में कितने दिन है भाई, तीन सौ पैंसठ दिन। तिहत्तर दिन का निकालना है भाई तो तिहत्तर गुणा पाँच हो जाएगा। अब उनचास बटे पाँच करूंगा मैं तो कितना आ जाएगा, पाँच में पैंतालीस बचा कितना, चार, और पाँच अट्ठे चालीस, यानी नौ पॉइंट आठ यूनिट आ जाएगा तीसरे जो तिहत्तर दिन है उसका ब्याज आ जाएगा, ठीक है भाई। <coughs> अब देखो भाई मूलधन क्या दिया आपको? दस हज़ार आठ सौ, यानी इस दो सौ सोलह यूनिट की वैल्यू है ना, कितनी दी है? दस हज़ार आठ सौ रुपये दिए भाई। तो दो सौ सोलह कितने गुना है भाई? कितने गुना है? इसका पचास गुना कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह का पचास गुना कितना हो जाएगा? दस हज़ार आठ सौ, ठीक है भाई। कितना हो जाएगा? दस हज़ार आठ सौ भाई, ठीक है। अब आ जाओ भाई, निकालना क्या है? सी आई निकालना है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। अगर चक्रवृद्धि ब्याज पूछे दो वर्ष और तिहत्तर दिन का चक्रवृद्धि ब्याज, वो कितना आ जाएगा भाई? पहले तो निकाल लो भाई दो साल का, छत्तीस और छत्तीस कितना हो गया? बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर अच्छा कितना हो जाएगा? अठहत्तर, ठीक है। उसमें आपने क्या ऐड करना है? वो तिहत्तर दिन का जो लास्ट में निकाला था वो ऐड करना है भाई, नौ पॉइंट आठ, कितना आ जाएगा? कितना आ जाएगा? सतासी पॉइंट आठ आ जाएगा भाई, ठीक है। सतासी पॉइंट आठ यूनिट आ जाएगा टोटल। अगर इसका कितना कर दूं, पचास गुना कर दूं तो आंसर आ जाएगा, क्योंकि दो सौ सोलह का पचास गुना कितना है? दस हज़ार आठ सौ, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? दस हज़ार आठ सौ। तो अगर इसका पचास गुना करूँ मैं तो क्या आ जाएगा? जीरो पाँच अट्ठे चालीस के नाम की जीरो, बचा कितना? चार, पाँच सात पैंतीस और चार उनतालीस, बचा कितना? तीन और आठ पंजे चालीस और तीन तिरतालीस, क्या है भाई? चार हज़ार तीन सौ नब्बे, क्या आ जाएगा आपका? सी आई आ जाएगा, ठीक है भाई, ये है भाई चार हज़ार तीन सौ नब्बे, क्या आ जाएगा? सी आई आ जाएगा। इस प्रकार करना है भाई आपने। चलें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई, करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो भाई अब तक क्या करते आए हैं, जब रेट दे रखी है आपको वार्षिक, लेकिन अब की बार क्या बोला इसने, रेट दी है अर्धवार्षिक और टाइम दिया है एक वर्ष छह महीने, एक वर्ष छह महीने, और रेट काउंट क्या करनी है? अर्धवार्षिक, यानी छः छः महीने के हिसाब से ब्याज काउंट करेगा भाई, ठीक है। अब की बार एक साल पे ब्याज नहीं लेगा, अब लेगा छः महीने ब्याज। तो देखो भाई रेट इसने क्या दिया है भाई, बीस प्रतिशत वार्षिक है भाई, ये बीस प्रतिशत क्या है? वार्षिक है। लेकिन ये क्या कर रहा है, अगर दर अर्धवार्षिक लगाई जाए, दर अर्धवार्षिक लगाई जाए तो देखो अगर दर अर्धवार्षिक लगाई जाए तो मैं क्या करूंगा, बीस परसेंट बटा में दो, यानी अगर एक साल की बीस परसेंट है तो छः छः महीने कितनी हो जाएगी, दस परसेंट के हिसाब से हो जाएगी। तो सिंपल करूंगा क्या, बीस बटा दो करूंगा, कितना आ जाएगा? दस परसेंट दस परसेंट हाफ़ ईयरली आ जाएगा भाई। क्या आ जाएगा? दस परसेंट हाफ़ ईयरली रेट आ जाएगा भाई, ठीक है। अब देखो टाइम कितना दिया है आपको? एक साल और छः महीने दिया है भाई, ठीक है। अगर मैं इसमें छः छः माह के पेयर बनाऊँ तो कितने बन जाएँगे? एक साल छः महीने तो तीन पेयर बन जाएँगे भाई। एक तो एक साल में छः छः महीने दो पेयर हो गए और एक पेयर ये, यानी तीन, थ्री हाफ़ ईयर, ठीक है। थ्री हाफ़ ईयर क्या हो जाएँगे भाई? थ्री हाफ़ ईयर, तीन छः छः माह हो जाएँगे भाई, ठीक है। और रेट क्या हो जाएगी छः माह के हिसाब से? दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट। अब देखो भाई रेट क्या है हमारे पास? दस परसेंट यानी कि एक बटा दस। अब देखो कोई चीज़ क्या हो रही है, दस से ग्यारह हो रही है, तो टाइम क्या है? Three half year. अगर टाइम थ्री हाफ़ ईयर है तो दूसरे साल भी क्या होगी, यानी दूसरे जो छः महीने हैं उनमें क्या होगी दस से ग्यारह, और तीसरे छः महीने में क्या होगी दस से ग्यारह। तो सिंपल अगर मैं इनका क्यूब कर दूं तो यहाँ कितना आ जाएगा हज़ार, और यहाँ कितना आ जाएगा तेरह सौ इकतीस। ये तो क्या है आपका अमाउंट और ये क्या है आपका प्रिंसिपल। अगर इन दोनों का डिफरेंस लूँ मैं तो ये क्या है तीन सौ इकतीस, यानी ये क्या है सी आई। आपको दिया क्या है भाई, जो मूलधन है ना वो दे रखा है बीस हज़ार, यानी जो ये बीस हज़ार वैल्यू है किसकी है भाई, एक हज़ार की है। एक हज़ार यूनिट की वैल्यू कितनी है बीस हज़ार। आपने निकालना क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज बताना है। तो चक्रवृद्धि ब्याज कितना है तीन सौ इकतीस यूनिट। अब इससे तीन जीरो तीन जीरो कट जाएंगी, तीन सौ इकतीस गुणा में बीस करोगे, सी आई कितना आ जाएगा आपका जीरो दो छः छः, छियासठ सौ बीस रुपये क्या आ जाएगा आपका सी आई आ जाएगा भाई। तो आंसर क्या आ जाएगा छियासठ सौ बीस रुपये, ठीक है भाई। <coughs> इस प्रकार करना है भैया। अगर अगर सिक्स मंथ के हिसाब से काउंट करा है तो रेट क्या हो जाएगी, हाफ हो जाएगी। अगर ये काउंट करता क्वार्टरली, क्वार्टरली का मतलब क्या होता है three month three month three month three month, यानी तीन तीन महीने काउंट करता तो एक साल में कितने क्वार्टर हो जाते हैं भाई, चार हो जाते हैं। तो रेट को क्या करते हैं आप, चार से डिवाइड कर देते हैं और जो टाइम दिया होता है उसको चार से गुणा कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं भाई, ऐसे करनी है आपने। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बाकी कल करते हैं भाई। लाइक शेयर और कमेंट करते रहिए, कोऑपरेट करती है करिए। Thank you, best of luck. चलो भाई मिलते हैं कल वाली क्लास में।